जयन दोस्तों आपका एक वाफिट से हार देख स्वागत है मेरे इस वीडियो में तो भाई सावाज हम बात करने वाले हैं फोटो सॉप या फोटो सॉप बेटा या हमारे क्रेटिक पुलाउड की ओलेट्स को फिरी में और लीगली तरीके से कैसे डाउनलोड करें और लीगल और फ्री तरीका है कि हम किसी भी सॉप टिर को ऑफिशेली ट्रैल ले लें तो इन सॉट हम आज बात करने वाले हैं एड़ोबी क्रेटिक पुलाउड का फ्री ट्रैयल 14 दिन का फ्री ट्रैयल वो भी बिना किसी क्रेट काट के तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले हमें यहां पर एक फ्रेश इमेल आड़ी चाहिए फ्रेश इमेल आड़ी से मतलब यह है कि भाई इस इमेल की हेल्प से कभी भी कोई भी क्रेटिक क्लाउड का एकाट ना बना हो यहाँ पर मैंने अपनी एक फ्रेश इमेल क्रेट कर लिये हैं और उसे क्रोम में लोगन भी कर लिया है इसके बाद हमें Google में सर्च करना है Adobe Creative Cloud या फिर Adobe Creative Cloud All Apps मतलब आपको जो लगे उसे सर्च कर लिए आपको Adobe Creative Cloud की वेप साइट खोल लिए है फॉर्ष लिंक जो आएगी उस पर क्लिक करना है और यहाँ आप उपर टॉप पर जो फिरी ट्रेयल का लिएप उस पर क्लिक करना है फिर हमें टीम्स वाले टेप पर क्लिक करना है यहां पर आप नीचे देखेंगे यहां पर लिखा हुआ है 14 days free trial new grade card required और continue पर क्लिक कर देना है फिर आपने जो fresh email id बनाई हुई है उसको यहां पर as a business email डाल देना है फिर first name last name डालना है कंपनी नेम में आप अपनी अपना इस्टूडियो को नामी डाल तकते हैं फिर यहां company size में आपको 129 सेलेक्ट करना है फिर यहां पर हमें अपना देश सेलेक्ट करना है country सेलेक्ट करनी है तो मैंने यहां पर भारत चुन लिया है यहां पर स्टेट पर मैंने मद्यप्रदेश की विवार में मद्यप्रदेश से ब्लाउंग करता हूं फिर business phone में मोबाइल नमबर डालकर continue किया continue पर click करते ही आप adobe के account creation page पर जाएंगे यहां पर हमें अपना password बना लेना है और continue कर देना है यहां पर कुछ little source बढ़नी है और done कर देना अगर page reloading में कुछ type का error आए तो आपको tension नहीं लेना है page को फिर से reload कर देना है यहां पर कुछ type का welcome back दिखा जाएगा आपको यहां पर वही आपका company name और company size और other details बरके continue कर देना है finally अब हमारा creative cloud का Siri trial account बन चुका है अब हमें अपने Gmail open करना है क्यूंकि उसमें confirmation mail आया होगा और उस पर click करना है जिससे हमारी email verify हो जाए यदि आपकी email PC में login ना होके mobile में login है तो उसमें code आएगा code डाल के आप login कर सकते हैं उससे verify हो जाएगा और verify होने के बात continue पर click करेंगे तो हमारा adobe का main page खुल जाए फिर आप यहीं से creative cloud की desktop app download कर सकते हैं या फिर आगर आप पास पहले से है तो आप उसे install कर लेजिए creative cloud desktop install करने के बाद और login करने के बाद हमारा interface को इस टाइप का होगा यानि कि अब हम अपने creative cloud के सबी software को फ्री में इस्टॉल कर सकते हैं यानि कि फ्री में ट्रायल का मज़ा ले सकते हैं और हम अपने बेटा section में भी देखेंगे तो हमें या Photoshop बेटा का install का option भी आ रहा है तो चलो हम फटा फटा फट इस्टॉल कर लेते हैं लेकिन भाई software को download करते बक्त बस एक बात का ध्यान रखी है कि आपकी जो internet connectivity हो प्रॉपर हो और हाई-स्पीड हो और जो मेरी तरह mobile data पर डेपेंड है तो हो सकता उनके लिए कुछ problem create हो मतलब कि एक दो बार में पर definitely download हो जाएगा तो finally अब हमारा Photoshop का beta version download हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चला कर देख लेते हैं तो भाई साब जैसा कि आप देख पा रहा है हमें अपने Photoshop beta का 14 दिन कफ़े ट्रायल मिल चुका है तो भाई लोग उम्मीद है कि आपको वीडियो helpful लगा होगा और अधी आप चैनल में नाए हैं तो भाई सपोर्ट कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए और अंत मैं हमेज़ा मैं अपने भाईयों के लिए वही कहूंगा कि संग्रत रहिए स्रक्षत रहिए जैन चै भारत